MSP को लेकर अब जो बातचीत चल रही, Rakesh Tikait इस देश के किसानों को क्या कहेंगे कि MSP की लड़ाई को, लीगल गारंटी को और स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट के मुताबिक MSP लागू करने को लेकर जो लड़ाई आप लड़ रहे हैं, इस देश के किसानों को क्या आश्वासन देंगे कि उस लड़ाई का हल नहीं निकलेगा तब तक Rakesh Tikait ना आंदोलन खत्म करेंगे, ना घर वापस जाएंगे, ना लड़ाई बंद करेंगे?
हाँ। नहीं, घर वापसी कहाँ से नहीं, घर क्या अभी कोई आंदोलन चल रहा कि मैं नहीं नहीं, हम एक दिन के लिए आ रहे, कोई हमारा धरना नहीं है।
चौदह तारीख को आप आ रहे हैं रामलीला मैदान। हम्म
कभी धरना होगा और कोई चीज़ होगी तो लड़ाई देखी जाएगी।
हम्म
MSP गारंटी कानून, क्योंकि ये एक बड़ा केस उलझा रखा है।
हम्म
आम लोगों की धारणा ये है कि MSP में बहुत खर्चा होगा, क्योंकि कुछ लोग हैं जो पूंजीवाद है वो इस चीज तरह की चीज़ें बताता है।
हम्म हम्म
हमने कहा कि जो सरकार को खरीद करनी है, प्रोक्योरमेंट करना है, वो सरकार कर ले, लेकिन जो व्यापारी खरीद करता है वो MSP से कम पे खरीद ना करे।
हम्म
हम ये गारंटी चाहते हैं।
हम्म नहीं, कितनी उम्मीद है आपको कि ये कब तक?
आप पूरा ये होगा, ये होगा, लेकिन जब पूरे मूवमेंट शुरू हो जाएंगे तो सरकार फिर करेगी कि देखो जी हमने कर दिया और इसके बाद में कोई समस्या देश में नहीं रही।
हाँ। हम्म ठीक है।
ये प्रधानमंत्री जी इसकी घोषणा करेंगे और घोषणा कर कर फिर आम लोगों में किसान को जब आंदोलन किसान दोबारा करेगा, फिर कह लीजिए देखो ये किसान तो फिर आंदोलन कर रहे, हमने तो खत्म कर दी।
हाँ। हाँ। अच्छा। हम्म
समस्या किसान की गांव के पटवारी से लेके और ऊपर तक है, खाली अकेली MSP समस्या नहीं है, और भी समस्या है, और भी समस्याएं हैं।
हम्म नहीं है, बड़ी गंभीर और समस्याएं हैं। Rakesh Tikait, मैं अं-, मैं अंत में ये आश्वासन तो दे सकते हैं इस देश को कि आंदोलनकारी ही रहेंगे, अब आप चुनाव नहीं लड़ेंगे?
हमने तो बता दिया चुनाव बहुत बड़ी बीमारी है, इसकी तरफ कोई मत जाना।
हम्म नहीं, बाकियों को क्यों मना कर रहे हैं आप?
नहीं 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 नहीं, जिसको तजर्बा लेना वो ले सकता है।
हाँ।
चुन भागते हुए को रोकना नहीं चाहिए, नहीं तो टक्कर मार के जाएगा, हम नहीं किसी को रोकते।
हाँ। चलिए, तो हम उम्मीद करते हैं कि जो आंदोलन किसानों को लेकर है, इस देश के किसान जिन समस्याओं से पीड़ित हैं उन समस्याओं को न सिर्फ सरकार बल्कि जो आंदोलन करने वाले लोग हैं वो भी गंभीरता से एड्रेस करें और कम से कम उन समस्याओं से निजात किसानों को मिल पाए। बहुत बहुत धन्यवाद।